शरिवार से वायातरा फिर महंगी हो जाएगी हार टिकेट पर कमिशन वसूला जाएगा यूँ तो ये कमिशन एजेंस के लिए था लेकिन अगर आप सीधे एरलाइन से टिकेट खई देंगे तो डिसकाउन देने की बजाए एरलाइन्स ये कमिशन खुद हरब जाएगी पहली नवंबर से हवायातरा एक बार फिर महंगी हो जाएगी लेकिन इस बार हवाय किराया बढ़ने की वज़ा हवाय इंधन नहीं बलकि एरलाइन्स और ट्रैवल एजेंस के बीच की लड़ाई है देश के फुल सर्विस एरलाइन्स जैसे एर इंडिया, जेट एर वेज और किंग फिशर समेट आठ विदेशी एरलाइन्स ने पहली नवंबर से ट्रैवल एजेंट को दिया जाने वाला कमिशन बंद करने का फैसला किया है अब तक एरलाइन्स एजेंट को हर टिकट के बुकिंग पर 5% कमिशन देती थी कमिशन बंद होने के सुरत में ट्रैवल एजेंट हर टिकट पर ट्रैवल एजेंट पर ट्रांजेक्शन फी स्वसूलेंगे शनिवार से हवायात्रियों को फुल सर्विस एयरलाइन्स के घरलू टिकट के एकनोमी क्लास के बुकिंग पर साथे बिजनस क्लास के टिकट पर 500 रुपए देने होंगे अंतराश्टिय उडान के एकनोमी क्लास के टिकट के लिए 1200 रुपए और बिजनस क्लास के टिकट पर 2000 से 5000 रुपए के बीच बतौर टांजेक्शन फीस देना होगा ये टांजेक्शन फीस सिर्फ ट्रैवल एजेंट्स के जरीए खरीदी गई टिकट पर ही नहीं होगा बलकि एयर लाइन्स भी ट्रैवल एजेक्शन फीस वसूलेंगी मामला यहीं पर खत्म नहीं हुआ है देश भर में करीब 3,000 आयटा ट्रैवल एजेंट्स हैं और एयर लाइन्स का अभी भी 80% से ज़्यादा कारोबार ट्रैवल एजेंट्स के जरीए ही होता है एयर लाइन्स और ट्रैवल एजेंट्स के बीच ट्रैवल एजेंट्स का समझोता दिसंबर 2009 तक हुआ है नतीजा चाहे जो हो आखिरकार जहेलना तो यात्रियों को ही पड़ेगा सिधात शेखर जे बिजनेस दिल्ली